हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Exercise 5.4 का Question number 1। तो Question number 1 क्या कहता है, what is the measure of, पहला पार्ट दे रखा है आ राइट एंगल, दूसरा पार्ट दे रखा है आ स्ट्रेट एंगल। अब यहाँ पे देखो राइट एंगल हमारा क्या होता है, जैसे अगर हमने एक रे ली इस तरह से, ठीक है, और ये रे जो है वो हमारी यहाँ से चलना स्टार्ट हो रही है, इस तरह से रोटेट होते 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 और यहाँ पे आ जाती है, और ये एंगल क्या बना लेता है 90 डिग्री का। तो इसको हम बोलेंगे एक राइट एंगल। जिसका एंगल 90 डिग्री होता है उसको हम राइट एंगल बोलते हैं। तो यहाँ पे हम सॉल्यूशन में लिखेंगे इसके लिए measure of, measure of right angle is 90 degree. तो यहाँ पे राइट एंगल का मेजर क्या होता है, 90 डिग्री होता है। स्ट्रेट एंगल क्या होता है हमारा, जैसे ये रे है और ये यहाँ से इसने स्टार्ट किया और ये चलते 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 इस तरह से आ गई, और ये हमारी क्या बना ले, एक स्ट्रेट लाइन बना ले। तो यहाँ पे देखो अगर ये यहाँ से स्टार्ट किया तो ये पहले तो 90 डिग्री बनाएगा, यहाँ पे ये 90 डिग्री बनाएगा, यहाँ पे ये 90 डिग्री बनाएगा। तो यहाँ पे दो राइट एंगल से मिलके एक स्ट्रेट एंगल बनता है। यहाँ पे 90 डिग्री है, यहाँ पे 90 डिग्री है, दोनों को ऐड करेंगे तो ये क्या हो जाएगा 180 डिग्री। तो एक स्ट्रेट एंगल जो है वो कितने डिग्री का होता है, 180 डिग्री का होता है। तो यहाँ पे हम दूसरा वाला पार्ट लिखेंगे, measure of straight angle is 180 degree. Question समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।